ऑनलाइन गेम में पैसे हारा, अपहरण की फिर झूठी कहानी बनाई। भागलपुर में बारहवीं के छात्र ने खुद के अपहरण की झूठी कहानी रची। उसने फोन करके फिरौती की डिमांड की थी। छात्र के अपहरण मामले में पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया है कि छात्र को ऑनलाइन गेम खेलने की आदत थी, उसमें वो काफ़ी पैसे हार चुका था। परिवार से पैसे मांगे तो उन्होंने मना कर दिया। इसके बाद उसने अपने ही अपहरण की झूठी कहानी बना ली। छात्र ने ऑनलाइन गेम खेलने में पैसे हारने के बाद खुद के अपहरण की झूठी कहानी रची। इसके बाद परिजनों को कॉल कर पचास हजार रुपए की फिरौती की मांग की। पुलिस ने पूरे मामले को आठ घंटे के अंदर खुलासा किया। आरोपी छात्र नंदन कुमार सत्रह वर्ष का है और उसने पूछताछ में अपनी हकीकत बताई है। दरअसल घोघा थाना क्षेत्र के निवासी रूपन मंडल का बेटा नंदन कुमार करीब तीन महीने से ऑनलाइन बेटिंग गेम खेल रहा था। वो तीन महीने से लगातार गेम में हार रहा था। नंदन के खाते से सारा पैसा खत्म हो गया। उसने परिवार वालों से पैसे भी मांगे, लेकिन उन्होंने नहीं दिए। इसके बाद मंगलवार की सुबह चार बजे से वो गायब था। उसने परिजनों को फोन कर कहा कि किसी ने उसका अपहरण कर लिया है, पचास हजार की फिरौती की मांग की। इसके बाद परिजनों ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई और घोघा थाना पुलिस मामले की जांच में जुट गई। कहलगांव डीएसपी शिवानंद तिवारी ने टीम गठित कर मामले की जांच शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस ने परिजनों को दोबारा नंदन के खाते में कुछ पैसे भेजने को कहा। फिरौती का पैसा खाते में डालते ही अकाउंट से तुरंत ट्रांजैक्शन किया गया। पुलिस लगातार उसके खाते की मॉनिटरिंग कर रही थी और पैसा डालने के बाद छात्र ने परिजन को फोन कर सूचना दी कि उसे अपराधियों ने छोड़ दिया है। इसके बाद पुलिस ने छात्र को ममलखा गांव के पास से बरामद कर लिया। पूछताछ के बाद मामला सामने आया। वहीं पुलिस ने बताया कि इंटर के छात्र नंदन ऑनलाइन गेम खेलता था, जिसमें लगातार तीन महीने से ऑनलाइन बेटिंग क्रिकेट गेम हार रहा था और पिछले तीन माह में बहुत पैसे हार चुका था। छात्र ने इसके बाद अपने अपहरण की साजिश रची और अपना अपहरण करा लिया। वहीं मामले को लेकर जब पुलिस ने छात्र का अकाउंट चेक किया तो उसमें पाया गया कि छात्र नंदन ने ऑनलाइन गेम के खाते में दो से तीन हजार का बेट लगाने को लेकर हारने के बाद पैसा ट्रांजैक्शन किया है। गेम में हारने के बाद छात्र नंदन कुमार अहले सुबह घर से निकल गया। लगभग चार बजे के करीब वो घर से निकला और घर में फोन कर कहा कि घोघा थाना क्षेत्र के गोल सड़क के पास से कुछ बदमाशों ने उसे किडनैप कर लिया है और छोड़ने के एवज में पचास हजार की फिरौती की मांग की है। इसके बाद परिजनों ने पुलिस की मदद ली और पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इंटर के छात्र को बरामद किया। अपहरण का पूरा मामला सामने आया जो कि झूठा निकला। फिलहाल पुलिस छात्र से पूछताछ कर रही है।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।